Hey guys, this is technical kiddy Guys, UC के एक new application launch हुई है जिसका नाम है UC Turbo तो basically ये भी एक browser ही है इस application में भी आप डाउनोड कर सकते हैं ब्राउदिंग कर सकते हैं बट इस application का interface बाकि दोनों application से यारी UC browser और UC mini browser दोनों से अलग हैं तो इस application का पूरा interface हम इस वीडियो में देखने वाले हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिक चैनल को सब्सक्राइब कर लेजीगा और notification bell को भी on कर लेजागा तो चलिए वीडियो को स्टाट करते है application का interface बिल्कुल सिंपल सा है बट उतना ही attractive भी लगता है फर्स यहाप यूसी टर्बो की headline है उसके नीचे आपको यहापर search bar मिलता है और नीचे कुछ popular website स्टोर की हुई है जिसे आप इसे as a shortcut use कर सकते है search bar में आप यहापर simply भी search कर सकते है और यहाप यहापर square का option मिलता है उसमें जाने के बाद अगर आपके बाद कोई product है तो उसका आप barcode भी यहापर scan करके देख सकते है देन आपको नीचे यहापर तीन option मिलते है फर्स्ट है windows का अगर आपको कोई task यहापर अलग-अलग windows में करना है तो आप यहापर windows add करके आप अलग-अलग website को यहापर open कर सकते है अगर आपने किसी भी windows में किसी site को open किया है तो उसे windows में आपको यहाप अलग-अलग pages भी यहापर browse कर सकते है जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं तो मैंने यहाँ पे एक पेज में फेस्बुक को रखा है और दूसरी पेज में यहाँ गूगल को रखा है तो आप यहाँ पे जस्वाइब करके नेक्स पेज में जा सकते हैं और अगर आपको यहाँ पे जाना है तो यहाँ पे नीचे क प्र स्थ आप्टरेंन यहाप को उतना हैंशनाहां तो यहाप में पीना टोओ निया तंसका सब्सक्राइब ना-गोड-शन अधों इसवाशनर प्रस्डंस वह किना हीNट की battle- को साब्सक्राइब यह पर आपको यहां पर जो तूल बॉक्स का उप्शन मिलतें उसमें जाने के बात यहां पर योए का एक सेटिंग भी आपको काफी हेलप लोगी इंटेस्टिंग इंच्टिंग विए इसमें आपके इस ब्रावजर की इसरी इंटरफेस को यहां पर चेंड़ कर सकते हैं तो आपको किसी भी website को as a PC में यूज़ करते हैं वैसे यूज़ करना है तो आप यहाँ पर PC को सिलेक कर सकते हैं जैसे आप iPhone में यूज़ करते हैं वैसे अगर आपको किसी site को यूज़ करने आप यहाँ पर iPhone को सिलेक कर सकते हैं या फिर आप नॉर्मल यहाप एंडुड को सिलेक रहने दे सकते हैं तो इस आप्षिन में आप आपके वेबसाइट को लूग को चेंज कर सकते हैं लास्ट में आप में बात करते हैं सेटिंग की जो सेटिंग में आप इंपर्टन आप्षिन है वो आपको मैं यहाँ बताता तो आपको यहाँ पर एक एड ब्लॉकर बिल जाता है जिसे आपके ब्राउजिंग मॉड आने वाली सभी अनॉइंग आड्स को आप यहाँ पर ब्लॉक कर सकते हैं जस्ट आपको यहाँ पर ब्लॉक मोड को ओन करना है तो अब चाहे तो इस एप्लिकेशन का इंटरफेस का वालपेपर एक भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं वालपेपर में जाने के बाद यहाँ पर आप अल्बम में जाकर आपके मॉबाइल से कोई भी फोटो कोई सेलेक कर सकते है तो यह वालपेपर आपको आपके ब्राउजर के होमपेच बर यहाँ पर दिखाई देगा तो आप आपके ब्रावदर का लुक भी यहां पर चेंज कर सकते हैं तो लगबग हमारे सभी option यहां पर complete हो चुके हैं तो जो मेन मेन option थे वो सभी हमने यहां पर clear कर लिए हैं तो बस यही था इस वीडियो में आपके आपको यह वीडियो पसंद आएगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरू कीजेगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में